नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ हर्ष भारद्वाज। इस लोकसभा चुनाव में बीजेपी की सीटें भले ही कम हो गई हों, लेकिन बाबा का एक्शन लगातार जारी है और बाबा के काम करने का स्टाइल बिल्कुल नहीं बदला है। तभी तो बाबा का बुलडोजर भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है और बाबा ने सिर्फ 9 दिनों के अंदर ही akbarnagar के लोगों की अकड़ ढीली कर दी है। जहां अवैध मस्जिदों पर बाबा का बुलडोजर चला है, वहीं पूरा का पूरा akbarnagar ही साफ कर दिया गया और महज 9 दिनों के अंदर ही 1800 अवैध निर्माण पर बुलडोजर चलाया गया है। हालांकि वहां रह रहे लोगों को पक्के घर भी दिए गए हैं, लेकिन सभी अवैध निर्माण को हटा दिया गया है। दरअसल akbarnagar में 9 दिन से चल रहे बुलडोजर से करीब 1800 अवैध मकान, दुकान और कॉम्प्लेक्स को जमींदोज कर दिया गया है। साथ ही धार्मिक स्थलों पर भी बुलडोजर चलाया गया, जिन्हें पहले छोड़ा गया था। इलाके में बस चारों तरफ मलबा ही मलबा देखने को मिल रहा है। दरअसल यूपी के cm yogi adityanath का ये बुलडोजर विकास कार्यों के लिए चला है। अवैध निर्माण को तोड़कर इको टूरिज्म तैयार किया जाएगा। इसके अलावा लखनऊ में स्थित चिड़ियाघर को भी शिफ्ट करने की प्लानिंग चल रही है। दरअसल कुकरैल नदी की जमीन पर कब्जा कर लोगों ने कॉम्प्लेक्स, शोरूम, दुकानें और बड़ी संख्या में घर बना लिए थे। इसी बीच कुकरैल नदी के सौंदर्यीकरण का शासन की तरफ से आदेश आया। इस दौरान जब सर्वे किया गया तो पाया गया कि पूरा akbarnagar ही नदी की जमीन पर बसा हुआ है। इसके बाद लखनऊ विकास प्राधिकरण ने पहले ही ध्वस्तीकरण के लिए नोटिस दे दिया था। इस दौरान कोई भी जमीन के मालिकाना हक का दस्तावेज पेश नहीं कर पाया, जिसके बाद प्राधिकरण ने ध्वस्तीकरण का आदेश दे दिया। वहीं इस फैसले के खिलाफ लोग हाई कोर्ट तक चले गए, लेकिन जब हाई कोर्ट से राहत नहीं मिली तो सुप्रीम कोर्ट का भी रुख किया गया, पर सुप्रीम कोर्ट ने भी अवैध कब्जा करने वाले लोगों को राहत नहीं दी। अदालत के आदेश का पालन करते हुए 10 जून को इलाके में बुलडोजर पहुंचा और फिर ध्वस्तीकरण का काम शुरू हो गया और लगातार 18 तारीख तक ये पीला पंजा चलता रहा। अवैध बने 1169 आवास, 101 कमर्शियल निर्माण ध्वस्त किए गए। दिसंबर 2023 से अतिक्रमण हटाने का अभियान शुरू हुआ था। अभियान में करीब 24.5 एकड़ जमीन पर बने 1800 से अधिक अवैध निर्माण जमींदोज कर दिए गए। दरअसल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का ड्रीम प्रोजेक्ट कुकरैल नदी पर बनने वाला रिवर फ्रंट लखनऊ में एक प्रमुख विकास परियोजना के रूप में उभर रहा है। इस परियोजना पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है और कोई भी अधिकारी इसमें लापरवाही नहीं करना चाहता। रिवर फ्रंट की प्लानिंग के मुताबिक बारिश के पानी को इकट्ठा करके कुकरैल नदी में भरा जाएगा। इसके अलावा शारदा नहर का पानी भी नदी में छोड़ा जाएगा ताकि जल स्तर को बनाए रखा जा सके।
नदी की 6 किलोमीटर लंबाई के साथ एक झील को भी विकसित किया जाएगा। जानकारी के मुताबिक राज्य सरकार उस एजेंसी के साथ एक समझौता करेगी जिसने अहमदाबाद में साबरमती रिवर फ्रंट के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इस समझौते से कुकरैल नदी पर बनने वाला रिवर फ्रंट भी उसी गुणवत्ता और भव्यता के साथ तैयार किया जाएगा। इस ड्रीम प्रोजेक्ट के माध्यम से लखनऊ में पर्यटन और स्थानीय विकास को नया आयाम मिलेगा और ये शहर की सुंदरता में चार चांद लगाएगा। यानी अब ये कहा जा सकता है कि लखनऊ का akbar nagar अब इतिहास के पन्नों में दफन हो गया है। कुकरैल नदी की जमीन पर अवैध रूप से बसी इस कॉलोनी को बुलडोजर ने ध्वस्त कर दिया। कभी यहां पक्के मकान, सड़क और आबादी नजर आती थी, आज ये जगह मलबे के ढेर में तब्दील हो गई है। चारों ओर टूटे मकान और दुकानों का मलबा ही मलबा नजर आ रहा है और अब यही जगह है लखनऊ की सुंदरता में चार चांद लगाएगी। फिलहाल ऐसी और खबरों के लिए आप देखते रहिए Shreshth Bharat.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.